सो गाइस, अगर आप लोग भी YouTube पर वीडियो अपलोड करते हो तो आपकी जो वीडियो की जो आपकी जो आवाज़ की क्वालिटी है, आपकी जो वीडियो की जो ऑडियो क्वालिटी है, उसको भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से रखना होता है, तभी ऑडियंस हमारे वीडियोज़ को अच्छे तरीके से समझ पाते हैं। यानी कि आज की जो वीडियो की टॉपिक है वो इस पर है कि आप अपने माइक से, चाहे वो कोई भी माइक हो, लोकल माइक हो या फिर branded new Boya M one mic ही क्यों ना हो, कोई भी माइक हो, आप अपने माइक से अपनी आवाज़ को, अपनी ऑडियो को किस तरह से रिकॉर्ड कर सकते हो मोबाइल के थ्रू, और वो भी हाई क्वालिटी के साथ। क्वालिटी में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ही अच्छे तरीके से आप अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हो। कैसे कर सकते हो अपनी माइक से अपनी आवाज को रिकॉर्ड, यही बताने वाला हूं आज की इस वीडियो के अंदर। बट गाइस, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करना, because आपको इस चैनल पे youtube से रिलेटेड सारी जानकारियां मिलते रहते हैं। तो चलिए गाइस, आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो गाइज माइक से अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करने के लिए, अपने वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए आपके फ़ोन में एक स्पेशली ऐप दिया रहता है, ठीक है। उसका नाम है यहाँ पे साउंड रिकॉर्डर के नाम से होगा या फिर वॉइस रिकॉर्डर के नाम से होगा। तो सिंपली ये एप्लीकेशन पहले से ही दिया रहता है। अगर आप इस वाले एप्लीकेशन से माइक को लगाकर, अपने माइक को लगाकर अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करोगे तो आपकी जो आवाज़ की क्वालिटी है वो नॉर्मल होगी, बेस्ट क्वालिटी की नहीं होगी। लेकिन अगर आप चाहते हो आपकी आवाज़ की जो क्वालिटी है वो बेस्ट क्वालिटी में रिकॉर्ड हो, बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी में रिकॉर्ड हो, तो भैया उसके लिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पर आपको आ जाना है प्ले स्टोर पे, ठीक है। प्ले स्टोर पे आ जाने के बाद यहाँ पर जो आपको सर्च वाला ऑप्शन मिलता है, सिंपली आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देख सकते हो मैंने वीडियो बनाने से पहले बहुत सारे एप्लीकेशन सर्च किए, बहुत सारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करके मैंने यूज किया, लेकिन उन सारे एप्लीकेशन में मुझे सबसे ज्यादा जो बेस्ट एप्लीकेशन लगा वो Easy Voice Recorder लगा। तो यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च कर लेना है Easy Voice Recorder, ठीक है। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। और यकीन मानो गाइस, जब इस एप्लीकेशन से मैंने वॉइस को रिकॉर्ड करके देखा ना, तो बहुत ही तगड़ा वाला रिस्पॉन्स दिया इस एप्लीकेशन ने। और इस एप्लीकेशन का आप डाउनलोड्स भी देख सकते हो, 50 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन का डाउनलोड्स है। तो सिंपली आपको इस वाले एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इस एप्लीकेशन का डायरेक्ट लिंक भी आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप डायरेक्ट भी डाउनलोड जाके कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे सिंपली आपको ओपन का बटन मिलता है, सिंपली आपको ओपन वाले बटन पे क्लिक करना है। और जैसे यहाँ पे ओपन वाले बटन पे क्लिक कर दोगे तो अपनी आवाज को रिकॉर्ड करने से पहले यहाँ पर आपको डायरेक्ट इस पे क्लिक नहीं करना है, इसमें आपको कुछ सेटिंग्स करना है। अगर उस सेटिंग्स को आप कर लोगे तभी आपकी आवाज की क्वालिटी बेस्ट रिकॉर्ड होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सेटिंग्स करना है। सेटिंग्स करने के लिए यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। तो सबसे पहला जो ऑप्शन मिलता है यहाँ पर अपग्रेड का ऑप्शन मिलता है, तो इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। उसके बाद यहाँ पे रिसेंटली डिलीटेड का ऑप्शन मिलता है, यानी कि जब आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करके डिलीट कर देते हो तो यहाँ पे आप रिसेंटली डिलीटेड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है सेटिंग्स का ऑप्शन। तो सबसे मेन जो है ऑप्शन यही है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहला जो सेटिंग्स मिलता है वो मिलता है माइक प्रीसेट का। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट सेट रहता है वही सेट रहने देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको साउंड क्वालिटी का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे क्लिक करके आपको साउंड क्वालिटी को हाई कर लेना है। एंड जो मेन इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है वो है टर्निंग में, ठीक है। यहाँ पे आपको आना है टर्निंग में। टर्निंग में आने के बाद यहाँ पर जो माइक्रोफोन का ऑप्शन मिलता है ये आपको मेन ही रहने देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फॉर्मेट का ऑप्शन मिलता है, तो इस पर टैप करना है। और इस पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको इस सेटिंग्स को जरूर चेंज करना है। अगर आपको अपने वॉइस को बेस्ट क्वालिटी में रिकॉर्ड करना है तो भैया यहाँ पर आपको पीसीएम वाला सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। ये वाला सिलेक्ट जरूर कर देना है, जो कि ये चेंजेस रहता है। ये वाला सिलेक्ट करोगे तभी जो आपकी आवाज की क्वालिटी है वो बेस्ट रिकॉर्ड होगी, ठीक है। ये आपको जरूर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बैक पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ बाय डिफॉल्ट सेटिंग सेट रहते हैं, यहाँ पे आपको ये सारे सेटिंग्स को नहीं छेड़ना है।
डिवाइस डिफॉल्ट सेट रहता है, यानी कि आपके डिवाइस के अनुसार ये सारे सेटिंग्स वर्क करेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बैक वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे एडवांस सेटिंग्स भी मिलते हैं, फाइल्स वगैरह एडवांस सेटिंग्स का। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, जो मेन काम था वो मेरा हो चुका है। अब यहाँ पे आपको आना है बैक वाले बटन पे क्लिक। अब आपको अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पे हम अपने माइक को एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ से मैंने अपने माइक को लगा दिया, देख सकते हो। अब आपको अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पर जो कंटिन्यू का ऑप्शन मिलता है सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है will using the app, इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट लोकेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको एक फाइल बनाना होता है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक फाइल बना लेना है ताकि जो भी आप आवाज रिकॉर्ड करोगे वो आवाज इस फाइल में ऑटोमेटिक से सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है फाइल बनाने के लिए। उसके बाद यहाँ से आपको अपने नाम से एक फाइल बना लेना है, ठीक है। तो यहाँ से चलिए हम अपने नाम से फाइल बना लेते हैं। उसके बाद ओके वाले बटन पे क्लिक करके यहाँ पे जो आपको यूज this folder का जो ऑप्शन मिल रहा है सिंपली आपको इस पर टैप करना है। इस पर टैप करने के बाद यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है। अलाउ जैसे आप करोगे तो आपकी आवाज रिकॉर्ड होना चालू हो जाएगी। और जैसे मैं अलाउ करूंगा ना तो आवाज जो रिकॉर्ड होगी मेरी, वो आप जो अभी आवाज मेरे सुनोगे अलाउ करने के बाद, वो आप इस वाले फोन से, इस वाले ऐप से और इस वाले माइक से सुनने वाले हो। तो ध्यान से सुनना, अभी मेरी आवाज की क्वालिटी यहाँ पे चेंज होने वाली है, ठीक है, जैसे मैं अलाउ करूंगा।
तो गाइस देख सकते हो अभी जो आप रिकॉर्ड हुई आवाज़ को सुन रहे हो, अभी जो आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है वो इस वाले फोन से हो रही है और इस वाले माइक से हो रही है। देखो जैसे मैं यहाँ से माइक को दूर करता हूँ तो मेरी आवाज़ थोड़ी कम आने लगी होगी, और जैसे मैं यहाँ पे माइक को पास लाता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो इस वाले ऐप का कमाल यहाँ पे देख सकते हो कितना ज़्यादा यहाँ पर मेरी आवाज़ को ये बेस्ट क्वालिटी में कन्वर्ट कर रहा है। बहुत ही तगड़ा रिस्पॉन्स ये ऐप दे रहा है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको भी इस वाले एप्लीकेशन से आपको अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड करना है। जब आपकी आवाज़ पूरा रिकॉर्ड हो जाए तो यहाँ पे आपको राइट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे मैं राइट वाले बटन पर क्लिक करूंगा तो अभी मेरी आवाज जो रिकॉर्ड हो रही है वो इससे नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पे मैं राइट वाले बटन पे क्लिक कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो मैंने राइट वाले बटन पे क्लिक कर दिया और अभी जो मेरी आवाज रिकॉर्ड हो रही है वो इससे नहीं हो रही। तो चलिए हम इसे यहाँ से खोल लेते हैं। उसके बाद आपने जो आवाज रिकॉर्ड करी है वो यहाँ पे आपको यहाँ पे लिस्टन वाले फाइल में मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हो आपने जो आवाज अभी रिकॉर्ड की यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ से आप इसको प्ले करके भी सुन सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पर आपको एडिट का भी ऑप्शन मिलता है जिस पे क्लिक करके आप अपने फाइल के नाम को चेंज कर सकते हो, किस नाम से आप इसको फाइल को सेव करना चाहते हो। उसके बाद यहाँ पे आप अपनी आवाज को डिलीट भी कर सकते हो। तो गाइस इस तरह से अगर आप भी इस एप्लीकेशन की मदद से अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करते हो ना, बहुत ज्यादा बेस्ट क्वालिटी की आपकी आवाज रिकॉर्ड होने वाली है।
सो I hope आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल रही वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।